This is something about me. आप लोग Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो, हम वहाँ पर क्विज प्रैक्टिस करते हैं, क्लासेस का लिंक भी मैं वहीं पर आप लोगों को शेयर करती हूँ। उसके साथ ही आपके जो भी डाउट्स होते हैं मैं उनको भी रिजॉल्व करने की कोशिश करती हूँ। वीडियो थोड़ी सी भी आपको हेल्पफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोज़ को शेयर करना। Which of the following are emphasized in high context cultures? आपको बताना है उच्च संदर्भ संस्कृतियों में निम्नलिखित में से किस पर जोर दिया जाता है। हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर की यहाँ पर बात हो रही है, तो हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर में किस चीज़ पर इम्फेसाइज किया जाता है? Use of colloquialism, fractured sentences, politeness in communication, non verbal communication and indirect phrasing. आप लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों में ठीक से क्वेश्चंस को पढ़िए। High context culture and low context culture में क्या डिफरेंस होता है पहले ये जानना ज़रूरी है। तो हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर की जहाँ पर भी बात होगी तो आप लोग कनेक्ट करोगे इंडिया के साथ, और जहाँ पर भी लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर की बात होगी वहाँ पर आप कनेक्ट करोगे यूएसए के साथ, यूएसए या फिर जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनके साथ। तो हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर, जैसे हमने बुद्धिस्ट communication में भी समझा था ना, western communication and eastern communication, तो थोड़ा-थोड़ा उसी से ये मिलता जुलता है। हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर की जब भी बात होती है, जैसे आप इंडिया में देखते हो कि लोग फेशियल एक्सप्रेशन से पता लगा लेते हैं कि आप क्या कहना चाहते हो, फीलिंग्स के थ्रू, इमोशंस के थ्रू हमें पता चल जाता है कि दूसरे के मन में क्या चल रहा है। तो हम वर्बल के साथ-साथ नॉन वर्बल communication को भी महत्व देते हैं। जैसे कि अपने इंडिया में हम फेशियल एक्सप्रेशन, इमोशंस, फीलिंग बिना बोले एक दूसरे को समझ जाते हैं। हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं? काइंडनेस का यूज़ करते हैं, पोलाइटनेस का यूज़ करते हैं जब हम एक दूसरे से बात करते हैं। डायरेक्ट हम किसी का क्रिटिसिज्म नहीं करते हैं सामने से डायरेक्टली, तो हम पोलाइटनेस का यूज़ करते हैं, काइंडनेस का यूज़ करते हैं, रेस्पेक्ट करते हैं दूसरों की। वर्बल के साथ साथ नॉन वर्बल पर भी फोकस किया जाता है। ये सारी चीज़ें कहाँ पाई जाती हैं? इंडिया में। तो हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर का भी यही मतलब होता है, जहाँ पर इन सारी चीज़ों का आप यूज़ करते हो। लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर क्या होता है? जहाँ पर डायरेक्ट क्रिटिसिज्म, इंडिविजुअलिटी, इन सारी चीज़ों को फोकस किया जाता है और नॉन वर्बल की जगह वर्बल communication पर ज़्यादा एम्फेसाइज किया जाता है। ये होता है लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर। अब हमने मीनिंग समझ लिया, अब यहाँ पर देखते हैं यूज़ ऑफ कलोक्वियलिज्म यानी बोलचाल का प्रयोग। बोलचाल का प्रयोग यानी वर्बल को महत्व, वर्बल communication को महत्व। तो ये किसका कैरेक्टरिस्टिक हुआ? लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर का। फ्रैक्चर्ड सेंटेंसेस ये भी किसका हुआ? लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर का, जहाँ पर आप सामने से क्रिटिसिज्म कर देते हो, डायरेक्टली बोल देते हो जो भी बोलना है, ठीक है। पोलाइटनेस, मैंने आपको बताया पोलाइटनेस हमारे इंडिया में पोलाइटनेस का यूज़ किया जाता है communication प्रोसेस में, रेस्पेक्ट के साथ बात की जाती है अपने बड़ों के साथ। नॉन वर्बल communication का बहुत बड़ा महत्व है हमारे communication प्रोसेस में। एंड इनडायरेक्ट फ्रेजिंग का मतलब होता है जब हम सिग्नल्स के थ्रू बात करते हैं, साइन लैंग्वेज के थ्रू बात करते हैं, तो वो क्या होता है, जैसे इशारों इशारों में बात करते हैं, वो क्या होता है? इनडायरेक्ट फ्रेजिंग। तो सी, डी एंड ई ये तीनों ही किसको डिफाइन कर रहे हैं? हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर को। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। ओके, इसको आप अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर या लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो आगे भी पूछने के चांसेस हैं। High context cultures are cultures that rely on shared knowledge and understanding between people. High context culture का क्या मतलब होता है, जिसमें कि आमतौर पर जो communication होता है वो इनडायरेक्टली होता है, नॉन वर्बल क्यूज़ की हेल्प से होता है, जहाँ पर एक्सप्लिसिट नहीं इम्प्लिसिट मैसेजेस का भी यूज़ किया जाता है। मतलब इशारों में बात की जाती है, डायरेक्टली आपसे नहीं कहा जाता, ये सारी चीज़ें यूज़ होती हैं। communication बेस्ड होती है, बॉडी लैंग्वेज, फेशियल एक्सप्रेशन का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा टोन ऑफ वॉइस, इससे भी पता चल जाता है कि सामने वाला पर्सन क्या कहना चाह रहा है। पोलाइटनेस का यूज़ किया जाता है communication प्रोसेस में, और नॉन वर्बल communication पर एम्फेसाइज किया जाता है। इनडायरेक्ट फ्रेजिंग, इसका क्या मतलब होता है, जैसे कि डायरेक्टली आप चीज़ों को नहीं कह रहे हो बल्कि हिंट्स का यूज़ कर रहे हो अपने communication प्रोसेस में, तो उसको क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट फ्रेजिंग। इसके एग्जाम्पल हैं जैसे जापान, इंडिया, फ्रांस, यहाँ पर हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर को फॉलो किया जाता है। लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर की अगर बात करें, आप लोग हिंदी में भी ठीक से पढ़ लेना इसको और नोट भी कर लेना साथ में। लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इम्प्लिसिट कुछ भी नहीं होता है, सब कुछ क्या होता है, एक्सप्लिसिट होता है, हिडन कुछ नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि इशारों में बात की जाएगी, जो भी कहना है डायरेक्टली कहा जाता है, सामने से कहा जाता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड communication होती है, ठीक है। और शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप, जब आप सामने से किसी से कुछ भी बोल दोगे, आप ये नहीं सोचोगे कि दूसरे के इमोशंस हर्ट होंगे या क्या होगा, मतलब नॉन वर्बल जो communication है उसको ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाएगा। तो वहाँ पर जो रिलेशनशिप्स हैं वो शॉर्ट टर्म होते हैं, जैसा आप देखते भी हो। वैसे तो अब इंडिया में भी शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप्स ही हो गए हैं, लेकिन ज़्यादातर पहले क्या होता था कि जो विदेशी कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जल्दी डाइवोर्स हो जाते थे। उसकी वजह क्या थी, वो यही वजह थी कि वहाँ पर लो कॉन्टेक्स्ट कल्चर को फॉलो किया जाता था। एग्जाम्पल हो सकते हैं इसका यूएसए एंड यूके। अब कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग इंडिया और यूएसए से कनेक्ट करके याद रख सकते हो। हाई कॉन्टेक्स्ट यानी कि इंडिया, लो कॉन्टेक्स्ट यानी कि USA and European countries. I hope कि आप लोगों को आज का ये कॉन्सेप्ट, न्यू कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आया होगा। कोई भी डाउट रहता है या कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी करना चैनल को, ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो आप लोगों की मिस ना हो। आप लोग एक बार playlist ज़रूर जाकर चेकआउट करना, जो लोग भी जून 2024 एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हो, आपको वहाँ से बहुत हेल्प मिलेगी। मैं सारी ही playlist का लिंक नीचे description box and comment box दोनों जगह आप लोगों को प्रोवाइड कर दूँगी। Okay, see you soon, thank you so much.